अपने बिजनेस कारोबार को बढ़ाने के लिए Hindustani Reporter की इस ईमेल एड्रेस पर संपर्क करें। पबजी खेलने में हुई दोस्ती और हो गई गैंगरेप का शिकार। मैं rafique kamdar, Hindustani Reporter में आपका स्वागत है। पबजी गेम के कितने दुष्परिणाम हैं, इसके कितने गलत असर बच्चों पर होते हैं। अब तो आज जो खबर हम आपको बता रहे हैं तो बच्चे ही नहीं बड़े भी पबजी गेम के कारण किस तरीके से पीड़ित बन जाते हैं, किस तरीके से भुक्तभोगी बन जाते हैं, वो हम आपको इस खबर के जरिए बता रहे हैं। भोपाल की एक महिला है, पबजी खेलने के दौरान मुंबई के एक युवक के साथ उसकी दोस्ती हो गई। ये दोस्ती आगे इतनी बढ़ी कि इस युवक ने इस महिला को बांद्रा में ब्यूटिशियन का काम दिलाने का वादा किया। इस युवक के वादे पर भरोसा करके ये महिला भोपाल से मुंबई आई। दादर रेलवे स्टेशन उतरी तो ये युवक, जिसका नाम शुभम जाधव है, उम्र 23 वर्ष है, ये वहां इस महिला को लेने भी पहुंचा। दादर रेलवे स्टेशन से लेकर के ये महिला को लेकर के कुर्ला में एक होटल में आया। जब इस मामले की पूरी शिकायत दर्ज कराई गई तो उस शिकायत में इस महिला ने जो दर्ज किया है वो हम आपको बता रहे हैं। कुर्ला होटल ले जाने के बाद शुभम ने इस महिला के खाने में बेहोशी की दवा मिला दी। रात का खाना खाने के बाद महिला बेहोश हो गई। सुबह उठ करके वो देखती है तो उसके बदन पर एक भी कपड़ा नहीं है और शुभम उसके करीब में बैठा हुआ है। पूछने पर शुभम ने उसे एक वीडियो बताया जिसमें उसने इस महिला के साथ जबरन रेप किया हुआ था, शारीरिक संबंध बनाए थे और उसका पूरा उसने वीडियो बना लिया था। उसी वीडियो के दम पर शुभम ने इस महिला को डरा धमका करके वलसाड़ ले गया। वलसाड़ में भी वहां एक जगह ले जा करके इस महिला के साथ शुभम और उसके दो मित्र हैं श्रावण और गौरव कुलकर्णी, इन दोनों ने मिलकर के इस महिला के साथ गैंगरेप किया। इस गैंगरेप की वजह से ये महिला ढाई महीने की गर्भवती थी, उसका मिसकैरेज हो, हो गया और उसको काफी शारीरिक पीड़ाएं भी जो है मानसिक यातनाओं के साथ बर्दाश्त करना पड़ी। असल में यह मामला उजागर ऐसे हुआ कि महिला जब मुंबई पहुंची और उसका कोई पता ठिकाना नहीं लग रहा था तो इस महिला के पति ने भोपाल में स्थानीय पुलिस स्टेशन में उसकी गुमशुदगी की शिकायत दर्ज कराई। गुमशुदगी की शिकायत दर्ज करने के बाद में भोपाल की स्थानीय पुलिस इस महिला का मोबाइल नंबर जो है वो ट्रेस कर रही थी। ट्रेसिंग के दौरान पुलिस को पता चला कि महिला फिलहाल वलसाड़ में है। उसी दौरान उनका कॉल जब महिला के मोबाइल पर पहुंचा तो वो शुभम जाधव ने देख लिया। जैसे ही उसने ये कॉल देखा उसने इस महिला को मुक्त कर दिया। फिर वो और उसके दोनों दोस्त श्रावण और गौरव कुलकर्णी वहां से भाग निकले। बहरहाल भोपाल के पुलिस स्टेशन में इस महिला की शिकायत पर गैंगरेप की धाराएं लगा करके ये मामला दर्ज किया गया है और इसे आगे की जांच के लिए कुर्ला के विनोबा भावे नगर में भेजा गया है। फिलहाल इसमें कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। तीनों अपराधियों को पुलिस खोज रही है और आगे की जांच कर रही है। कौन है शुभम जाधव, श्रवण और उसका तीसरा मित्र गौरव कुलकर्णी, इन तीनों की तस्वीरें हम आपको बता रहे हैं। कैसे पबजी खेल, अ, कैसे पब्जी गेम खेलने के दौरान दोस्ती हुई और फिर एक महिला गैंगरेप का शिकार हुई, ये पूरी जानकारी देने वाली थी आज की हमारी खबर। जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ।